हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक action crime biography movie the whiskey bandit को। ये एक हंगेरियन मूवी है जो 2017 में आई थी। इसकी रेटिंग की बात की जाए तो इसे 7.3 आउट ऑफ 10 की शानदार रेटिंग मिली है। ये मूवी एक ट्रू स्टोरी पर बेस है, साथ ही इसे ऑडियंस ने भी बहुत पसंद किया है और ये मूवी पर्सनली मुझे भी काफी पसंद आई। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हम एक आदमी को देखते हैं, वो बार में विस्की पी रहा था। उस आदमी का नाम अतीला एम्ब्रूस है। अतीला अपनी विस्की का ग्लास खत्म करके बाहर निकलता है और रोड के उस पार एक बैंक की तरफ बढ़ता है। बैंक में जाने के बाद वो अपनी गन निकालता है और बैंक के एम्प्लॉयज को बताता है कि ये एक रॉबरी है, लेकिन अभी ये सीन यही कट होता है। फिर हम कुछ साल पहले का सीन देखते हैं जिसमें अतीला एक बच्चा था। एक चर्च के प्रीस्ट ने उसे चोरी करते हुए पकड़ लिया। प्रीस्ट अतीला को उसकी दादी के पास ले जाता है और उसे अतीला की चोरी के बारे में बताता है। तब अतीला की दादी प्रीस्ट से माफी मांगती है। अब मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है। अभी अतीला पुलिस स्टेशन के बैरक में है। फिर गार्ड उसे इंस्पेक्टर बार्टोस के पास ले जाते हैं। बार्टोस के सामने बैठने पर उसकी नजर वहां रखे एक वायर के बंडल पर पड़ती है। बार्टोस बताता है उनके ऑफिस में कंप्यूटर लगने वाले हैं, वो सब कंप्यूटर के कनेक्शन वायर है, लेकिन उसे पेन और डायरी से ही काम करना पसंद है। अब बार्टोस के रिकॉर्ड के मुताबिक अतीला ने छह साल में सत्रह रॉबरीज की थी और आखिरी रॉबरी उसने पकड़े जाने के एक रात पहले की। तब अतीला कहता है उसने छह साल में सत्रह नहीं बल्कि छब्बीस रॉबरीज की है और सत्ताईस रॉबरी करने के बाद वो पकड़ा गया। ये सुनकर बार्तोस चौंक जाता है क्योंकि उनके रिकॉर्ड में बस सत्रह रॉबरीज थी। बार्तोस अतीला का बयान एक डायरी में नोट भी कर रहा था। फिर बार्तोस उसे सब कुछ शुरुआत से बताने कहता है। फिर अतीला अपनी जिंदगी की कहानी बताना शुरू करता है और मूवी फ्लैशबैक में जाती है। हम देखते हैं अतीला छोटा बच्चा था। वो ट्रांसिल्वेनिया देश के रोमानिया शहर के पास एक गाँव में रहता था। उसे आइस हॉकी खेलने का बहुत शौक था। एक दिन अतीला आइस हॉकी खेल कर अपने घर आया, तब उसे पता चला उसके दादी की मौत हो चुकी है। अतीला बचपन से अपने दादी के पास ही रहा था। उसे अपनी दादी से बहुत लगाव भी था। तब वहाँ उसने पहली बार अपने पिता को देखा। वो देखने में ही शराबी दिख रहे थे। दादी की मौत के बाद अतीला के पिता उसे अपने साथ ले आए, लेकिन वो कहते हैं वो अतीला को अपने साथ नहीं रख सकते। दरअसल अतीला के पिता एक शराबी थे, वो अतीला को अपने साथ नहीं रखना चाहते, इसीलिए उन्होंने अतीला को उसके चाचा के पास भेज दिया। लेकिन अतीला के चाचा ने भी उसे कुछ दिन अपने साथ रखने के बाद एक बोर्डिंग स्कूल में भेज दिया। दरअसल अतीला को बचपन से ही चोरी करने की बुरी आदत थी। उसने बोर्डिंग स्कूल की लाइब्रेरी से कुछ बुक्स चुराई थी, इसीलिए बोर्डिंग के प्रिंसिपल ने उसे ये कहकर निकाल दिया कि वो अपने स्कूल में एक चोर को नहीं रख सकते।
आगे अतीला को बच्चों के सुधार गृह में डाल दिया गया, जहां उसके बाल काट कर उसे कुछ बिगड़े हुए बच्चों के ब्लॉक में रखा गया। वो बच्चे अतीला के साथ बहुत बुरा सलूक करते हैं। अब अतीला उसी सुधार गृह में अपना समय बिताने लगा। फिर मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है। बार्तोस कहता है उसने पुलिस की नौकरी में तीस साल बिताए हैं और हर मुजरिम अपने बचपन की दर्द भरी कहानी सुनाता है, इसीलिए ये कहानी उसके किसी काम की नहीं। वो बस केस को जल्दी बंद करके अतीला को जेल में डालना चाहता है। ये सुनने के बाद अतीला उसे गुस्से से देखता है। अब मूवी फिर से फ्लैशबैक में जाती है। अब अतीला बड़ा हो चुका था और Romania में काफी बदलाव भी आ गए थे। अब Romania में कोई सरकार नहीं थी, बल्कि अब वहाँ तानाशाही का राज चल रहा था। अतीला ने भी वहाँ के डिक्टेटर की आर्मी ज्वाइन कर ली। आर्मी में उसे निशानेबाजी सिखाई जा रही थी। अतीला का निशाना बहुत अच्छा था, इसीलिए उसकी ड्यूटी Romania और हंगरी के बॉर्डर पर लगाई गई। अब एक दिन अतीला अपने चेक पोस्ट पर ड्यूटी कर रहा था, तब उसे कुछ आवाज सुनाई दी। वो स्पॉटलाइट ऑन करता है, तब उसे दो आदमी दिखाई देते हैं जो Romania की बॉर्डर क्रॉस करके भागने की कोशिश कर रहे थे। अतीला उन्हें रुकने कहता है, लेकिन वो नहीं रुकते। अतीला ने कभी किसी की जान नहीं ली, इसीलिए वो उन्हें मार नहीं पाता। वो बस उन्हें भागता हुआ देखता रहता है, लेकिन पीछे खड़े रोमानियन सोल्जर उन दोनों पर निशाना लगाकर उन्हें मार देते हैं। अगले दिन सुबह जब उन दोनों की तलाशी ली गई, तब उनमें से एक आदमी का नाम अतीला ही था। वो दोनों Romania से भागकर हंगरी जा रहे थे। ये देखकर अतीला को बहुत बुरा लग रहा था। उसे लगता है वो दोनों उसकी वजह से मारे गए। अगर वो स्पॉटलाइट उनकी तरफ नहीं करता तो शायद वो बच जाते, इसीलिए वो उस रात मिलिट्री कैंप से भाग जाता है। फिर वहां से भागकर एक मालगाड़ी के नीचे छुपता है। वो अपने बेल्ट के सहारे लटका हुआ था। एक स्टेशन पर सोल्जर उसे ढूंढने भी आते हैं, लेकिन किस्मत से अतीला उनसे बच जाता है। अब मालगाड़ी वहां से निकलकर हंगरी की बॉर्डर क्रॉस करती है और बुडापेस्ट स्टेशन पर रुकती है। अतीला उस स्टेशन पर मालगाड़ी से बाहर निकलता है और स्टेशन के बाथरूम में खुद को साफ करने लगता है। तब एक आदमी बाथरूम में अपना सूटकेस लेकर आता है। उसे बहुत जोर से लगी थी, इसीलिए वो अपना सूटकेस बाहर रखकर टॉयलेट में चला जाता है। तब अतीला उस आदमी के कपड़े पहनकर बाहर निकलता है। अब वो हंगरी में आजाद था। फिर मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है। बार्तोस कहता है बाकी की पूछताछ वो अगले दिन करेगा। फिर गार्ड अतीला को हथकड़ी पहनाकर उसके बैरक में ले जाकर छोड़ देते हैं। अब मूवी फिर से फ्लैशबैक में जाती है। हमें बोटा नाम का आदमी दिखाया जाता है। वो डेजा आइस हॉकी टीम का कोच है। अतीला ने उसे बताया था उसे आइस हॉकी खेलना आता है। तब बोता उसे एक मौका देता है और उसे आइस हॉकी टीम का गोलकीपर बनाता है, लेकिन अतीला एक भी गोल रोक नहीं पाता। बोता समझ जाता है अतीला को आइस हॉकी खेलनी नहीं आती। फिर वो अतीला से बात करने आता है। अतीला कहता है उसे आइस हॉकी खेले काफी समय हो चुका है, इसीलिए वो अभी ठीक से खेल नहीं पाया, लेकिन वो आगे बहुत मेहनत करेगा। तब बोटा उसे एक ऑफर देता है। वो कहता है आइस हॉकी खेलने के लिए वो अतीला को पे नहीं कर सकता, लेकिन वो ऑफिस का मेंटेनेंस और क्लीनिंग कर सकता है, जिससे उसे थोड़े बहुत पैसे मिलेंगे और वो आइस हॉकी की प्रैक्टिस भी कर सकता है। लेकिन जहां बाकी आइस हॉकी प्लेयर रहते हैं वहां उसके लिए जगह नहीं है, लेकिन उसका एक पर्सनल रूम है, इसीलिए जब तक उसे कोई अच्छी जगह नहीं मिलती तब तक वो वहां रह सकता है। तब अतीला हैरानी से पूछता है बोता उसकी मदद क्यों कर रहा है। तब बोता कहता है क्योंकि उसके पिता भी ट्रांसिल्वेनिया से थे, मतलब बोता एक अच्छा इंसान है।
फिर अतीला उस रूम में जाता है, लेकिन वो रूम नहीं बल्कि पूरा फ्लैट था। अब अतीला हॉकी की प्रैक्टिस करता और साथ ही वो मेंटेनेंस और क्लीनिंग का भी काम अच्छी तरह से कर रहा था। हॉकी टीम में अतीला के बहुत सारे अच्छे दोस्त भी बन गए। वो सब कभी कभी पार्टी करने भी जाते थे। एक दिन अतीला एक बार में अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रहा था, तब उसकी नजर रोड से गुजर रही एक खूबसूरत लड़की पर पड़ती है। अतीला को वो लड़की बहुत पसंद आई थी, इसीलिए वो उस लड़की का पीछा करते हुए मेट्रो स्टेशन तक जाता है। फिर उस लड़की से फ्लर्ट करके उसका नाम पूछता है, लेकिन लड़की कहती है वो उससे पहली बार मिल रही है और वो अपना नाम तब बताएगी जब अतीला उसे दोबारा मिलेगा। ये कहकर वो लड़की ट्रेन में चढ़ जाती है और ट्रेन भी वहां से चली जाती है। तब अतीला बाहर आकर कहीं भागने लगता है। अब कुछ समय बाद वो लड़की अगले स्टेशन पर उतरती है, तब उसके सामने अतीला खड़ा था। ये देखकर वो लड़की इम्प्रेस हो गई थी। तब वो उसे अपना नाम बताती है, उसका नाम केट था। अतीला उसे ड्रिंक ऑफर करता है, फिर दोनों ड्रिंक करने जाते हैं। अब मूवी फिर से प्रेजेंट टाइम में आती है। बार्तोस कहता है ये कहानी उसे काफी पसंद आई। उसके पास काम था, उसे घर भी मिल गया था, उसके नए दोस्त बन गए और उसे एक खूबसूरत लड़की भी मिल गई। सब कुछ ठीक चल रहा था। फिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से उसे चोरी करनी पड़ी? तब अतीला बताता है उसे हंगरी में एक अच्छी नौकरी करने के लिए वहाँ के डॉक्यूमेंट और वर्क परमिट की जरूरत थी। अब मूवी फिर से फ्लैशबैक में जाती है, जहां हम देखते हैं अतीला हंगरी के इमिग्रेशन ऑफिस आता है क्योंकि उसे हंगरी की नागरिकता और वर्क परमिट चाहिए थे। लेकिन एक ऑफिसर बताता है इमिग्रेशन ऑफिसर छुट्टी पर है, वो दो हफ्ते बाद ऑफिस आएगा। फिर वो ऑफिसर अतीला को कुछ फॉर्म देता है और साथ ही उसे दो हफ्तों बाद अपने रोमानियन डॉक्यूमेंट लाने कहता है। वो अतीला को डॉक्यूमेंट्स की बहुत बड़ी लिस्ट बताता है। तब अतीला वहां से चला जाता है क्योंकि उसके पास इतने सारे डॉक्यूमेंट नहीं थे। फिर एक शाम अतीला केट के साथ एक मूवी देखने जाता है। फिर वहां से एक पॉपकॉर्न और दो कोक की बोतल खरीदता है, लेकिन अतीला के पास उतने पैसे नहीं थे। केट कहती है वो अपना बिल खुद पे कर देगी, लेकिन अतीला कोक की एक बोतल वापस करते हुए कहता है उसे प्यास नहीं लगी। लेकिन फिर भी अतीला के पास पैसे कम पड़ रहे थे। तब बचा हुआ बिल केट पे करती है। ये देखकर अतीला को बहुत बुरा लगता है क्योंकि उसके पास इतने भी पैसे नहीं कि वो अपनी गर्लफ्रेंड के लिए कुछ कर सके। अगले दिन अतीला जिम में अपने जीरो नाम के फ्रेंड से पूछता है क्या मिनिस्ट्री में उसकी कोई पहचान है। दरअसल उसने एक बार अपने किसी अंकल का जिक्र किया था। तब जीरो कहता है उसकी गर्लफ्रेंड के अंकल मिनिस्ट्री में काम करते हैं और उनका नाम अंकल मिकी है। अतीला को हंगरी की सिटीजनशिप चाहिए थी, लेकिन जीरो कहता है अंकल से काम करवाना सस्ता नहीं होगा। लेकिन अतीला को किसी भी कीमत पर हंगरी की नागरिकता चाहिए थी। तब जीरो कहता है वो इस बारे में अंकल मिकी से बात करेगा। तब अतीला अपने जोल्टी नाम के एक दोस्त से कुछ पैसे उधार लेता है। फिर वो पैसे अंकल मिकी को देता है ताकि उसका काम आसानी से हो जाए। लेकिन अंकल मिकी कहता है उन पैसों में पचास हजार कम है। वो अतीला से और पैसे मांग रहा था। अतीला कहता है अभी उसके पास इतने ही पैसे हैं, लेकिन वो काम करके उसके बाकी पैसे भी चुका देगा। तब अंकल मिकी उसका मजाक उड़ाते हुए वहां से चला जाता है। फिर अतीला अपने घर आकर कुछ काम कर रहा था। तभी टीवी में न्यूज आती है कि Romania का डिक्टेटर मारा गया, वह डिक्टेटरशिप बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी। आगे हम देखते हैं अतीला काफी परेशान है।
उसका हॉकी में भी मन नहीं लग रहा। उसे इस बात की चिंता थी कि वो अंकल मिकी को बाकी पैसे कहाँ से देगा और उसे अपने दोस्त जोल्टी के भी पैसे वापस करने हैं। अतीला परेशान होकर अंकल मिकी को कॉल करता है, लेकिन अंकल मिकी उसका कॉल रिसीव नहीं करता, जिसकी वजह से वो और ज्यादा परेशान हो गया था। अब उसका किसी काम में मन नहीं लग रहा था। वो अपनी गर्लफ्रेंड केट के साथ रहने के बाद भी उदास रहता था। तब परेशान होकर वो अंकल मिकी से मिलने मिनिस्ट्री जाता है, लेकिन अतीला को वहां देखकर अंकल मिकी भड़क जाता है। उसे लग रहा था अतीला उसका पीछा कर रहा है। अतीला कहता है उसने उन्हें कॉल किया था, लेकिन कोई जवाब ना मिलने पर वो उनसे मिलने आ गया, क्योंकि उसकी मदद सिर्फ अंकल मिकी ही कर सकते हैं। अंकल मिकी कहता है उन्होंने अतीला के लिए डिपार्टमेंट में बात की है, उसे जल्दी ही मिनिस्ट्री से कॉल आएगा, लेकिन अगर अब अतीला उसका पीछा करेगा तो वो उसे वापस रोमानिया डिपोर्ट करवा देगा। ये कहकर अंकल मिकी वहां से चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं केट ने अतीला को अपने घर बुलाया है। वहाँ केट के पेरेंट्स भी थे। वो चारों डिनर टेबल पर बैठते हैं। तब केट अपने पेरेंट्स को बताती है कि अतीला उसे अपने घर ट्रांसिल्वेनिया ले जाना चाहता है और वहां से वो दोनों ब्लैक सी घूमने जाएंगे। केट की माँ कहती है ब्लैक सी बहुत दूर है। फिर वो अतीला से पूछती है क्या इतने दूर ट्रैवल करने उसके पास कार है? अतीला बताता है उसके पास कार नहीं है, लेकिन वो जल्दी ही एक कार खरीद लेगा जब उसके पास उतने पैसे जमा हो जाएंगे। तब केट के पिता कहते हैं वो सिर्फ हॉकी खेलकर इतने पैसे जमा नहीं कर सकता। फिर केट की माँ अतीला से उसके पेरेंट्स के बारे में पूछती है। अतीला बताता है उसकी माँ उसे बचपन में ही छोड़कर चली गई थी और उसके पिता के साथ भी उसके रिलेशन अच्छे नहीं थे, लेकिन बचपन में उसकी दादी ने उसे पाला। केट को अपने पेरेंट्स का अतीला से इस तरह के सवाल पूछना अच्छा नहीं लग रहा था। तब अतीला भी समझ जाता है कि केट के पेरेंट्स उसे पसंद नहीं करते। फिर अतीला केट से एप्पल जूस लाने कहता है। केट जैसे ही अंदर जाती है उसके पिता अतीला से कहते हैं केट उनकी एक लौती बेटी है और खूबसूरत भी, बहुत जल्द केट ग्रेजुएट भी होने वाली है, उसके सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, उसका फ्यूचर भी ब्राइट है। लेकिन अतीला के पास ना तो हंगरी के पेपर्स है और ना ही कोई अच्छी नौकरी, उसके फ्यूचर का भी कोई पता नहीं और वो एक रोमानियन भी है। ये सुनकर अतीला को बहुत बुरा लगता है और एक तरह से उसके पेरेंट्स सही भी थे। अब कुछ देर बाद जब केट जूस लेकर वापस आती है तब तक अतीला वहां से जा चुका था। केट समझ जाती है उसके पेरेंट्स ने अतीला की इंसल्ट की होगी, इसीलिए वो भी वहां से गुस्सा होकर चली जाती है। वहां से निकलकर अतीला जा रहा था तब वो एक बार में एक आदमी को देखता है जिसके पास बहुत सारे पैसे थे, उसके आसपास खूबसूरत लड़कियां थी। उस आदमी को वहां के लोगों की अटेंशन भी मिल रही थी। ये देखकर अतीला समझ जाता है उसे बहुत जल्द बहुत सारा पैसा कमाना होगा, लेकिन काम करने उसके पास वर्क परमिट और नागरिकता नहीं थी। अतीला पैदल ही अपने घर जा रहा था तब उसकी नजर एक आदमी पर पड़ती है जो पोस्ट ऑफिस का गेट खोल रहा था। फिर मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है। अतीला जेल के बैरक में था। फिर उसे वापस इन्वेस्टिगेशन के लिए बार्तोस के रूम में ले जाया जाता है। बार्तोस पूछता है उसे नींद कैसी आई। अतीला बताता है उसके बाजू वाले सेल के कैदी ने पूरी रात बहुत हंगामा किया, जिसकी वजह से उसे नींद नहीं आई। बार्टोस कहता है कैदी कुछ दिन ऐसा करते हैं लेकिन बाद में उन्हें आदत हो जाती है या कुछ दिनों बाद वो खुद को फांसी लगा लेते हैं। अतीला कहता है कैदियों को कोई अच्छी आदत बना लेनी चाहिए। बार्टोस कहता है उन्हें ट्रेड या बिजनेस की स्टडी करनी चाहिए या फिर कुछ अच्छा सीखना चाहिए, लेकिन अतीला ट्रेड या बिजनेस वाली बात से बार्टोस का मजाक उड़ाता है। तब बार्टोस कहता है अतीला ने भी अब तक कुछ क्रिएटिव नहीं किया, इसीलिए उसे मजाक उड़ाने का कोई हक नहीं, क्योंकि उसने अब तक दूसरों की चीजों को चुराया है। तब अतीला कहता है उसने अपनी जिंदगी में जो भी किया बहुत अच्छी तरह से किया। अब मूवी वापस फ्लैशबैक में जाती है। अतीला एक पोस्ट ऑफिस में जाता है जहां कैश का लेन देन हो रहा था। अतीला वहां कैश काउंटर पर नजर रख रहा था जहां लोग अपना पैसा डिपॉजिट और विड्रॉ करवा रहे थे। अब अगले सीन में हम एक मार्केट को देखते हैं जहां जरूरत का सारा सामान मिलता है। अतीला वहां से एक विग खरीदता है और खुद को मिरर में देखता है, मतलब वो वहां से भेष बदलने का सामान खरीद रहा था। फिर वो एक नकली गन और एक सूट भी खरीदता है। अब अतीला घर जाकर अपना भेष बदलता है और फिर खुद को मिरर में देखता है। अब उसे पहचान पाना बहुत मुश्किल था। फिर वो बहुत सारी विस्की पीता है और सीधा उसी पोस्ट ऑफिस में जाता है जहां वो एक दिन पहले इंस्पेक्शन करने गया था। अंदर जाने के बाद वो पोस्ट ऑफिस का दरवाजा बंद करता है। उस समय वो बहुत घबरा रहा था, उसके पसीने छूट रहे थे, लेकिन वो कैश काउंटर के एम्प्लॉय से कहता है ये एक रॉबरी है। फिर अपने पॉकेट से नकली गन निकालता है, लेकिन पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज को लगता है वो मजाक कर रहा है, इसीलिए वो लोग कुछ रिएक्ट नहीं करते। तब अतीला कहता है वो मजाक नहीं कर रहा, ये सच में रॉबरी है, लेकिन फिर भी वो लोग उसे सीरियसली नहीं लेते। तब अतीला उनकी तरफ कूदता है और उन पर चिल्लाता है। तब एम्प्लॉय डरते हैं। अतीला उन्हें वही एक कैबिन में बंद कर देता है। फिर एक बैग में वहां रखा कैश भरता है और दरवाजा खोलकर वहां से बाहर चला जाता है। वहां से भागकर अतीला एक ट्रेन के टनल में जाता है जहां वो अपने कपड़े, जूते और विग निकालकर फेंक देता है और दूसरे कपड़े पहनकर एक स्टेशन पर जाता है। फिर वहां से अपने रूम पर आता है। अपने रूम में आने के बाद वो उल्टी करता है क्योंकि रॉबरी करने से पहले उसने बहुत सारी विस्की पी थी। फिर कुछ देर बाद उन पैसों को बाहर निकालता है। पैसों को देखकर अतीला बहुत खुश हो रहा था क्योंकि उसके पास कभी इतने पैसे नहीं आए। अब अतीला पैसों को रखने कोई सेफ जगह ढूंढता है। तब उसकी नजर उसके रूम में रखे ओवन पर पड़ती है। तब वो अपना लूटा हुआ सारा पैसा उस ओवन में छुपा देता है। अगले सीन में हम देखते हैं वो एक अच्छे होटल में खाना खा रहा था। वेटर्स उसके लिए महंगी महंगी डिश ला रहे थे। फिर वो कसिनो में जुआ खेलता है और कसिनो में भी पैसे जीतता है। अब अतीला के पास बहुत सारे पैसे थे। वो उन पैसों से अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती करता है। अतीला अपने दोस्त जोल्टी का भी पैसा वापस करता है। फिर वो अंकल मिकी के पास जाता है और उन्हें बचा हुआ पैसा देता है। तब बदले में अंकल मिकी उसे हंगरी का पासपोर्ट देते हैं और उससे कहते हैं अब वो हंगरी का नागरिक है। मतलब मिकी ने पहले से उसका पासपोर्ट बनाकर रखा था, वो बस पैसों के लिए रुका हुआ था। फिर अतीला एक कार खरीदता है और सीधा केट से मिलने उसके कॉलेज जाता है। तब उसके साथ एक लड़का भी था जो उसका हाथ पकड़े हुए था। केट वहाँ अतीला को देखकर उसके पास जाती है। अतीला केट से उस लड़के के बारे में पूछता है, लेकिन केट उससे बहुत नाराज थी। दरअसल अतीला उसे पूरे एक महीने से नहीं मिला। केट को लग रहा था उसके पेरेंट्स के इंसल्ट करने की वजह से अतीला ने उसे छोड़ दिया था। केट के साथ जो लड़का था वो उन दोनों को घूर रहा था। तब अतीला उसे गिफ्ट देता है जिसमें गोल्ड का लॉकेट था।
उस गिफ्ट को देखकर केट खुश हो जाती है और अतीला को किस करने लगती है। उन्हें किस करता हुआ देख उसके साथ जो लड़का था वो वहां से चला जाता है। अब अतीला हॉकी भी बहुत अच्छे से खेल रहा था। एक दिन जब अतीला अपनी कार में जा रहा था तब उसके दोस्त उसकी कार देखकर पूछते हैं क्या उसने कोई बैंक लूटा है या फिर वो प्रोस्टिट्यूट बन गया है। अतीला उन्हें बताता है वो भालू की स्किन का बिजनेस कर रहा है जिससे वो अच्छे पैसे कमा रहा है। ये कहकर अतीला वहां से चला जाता है। अब एक शाम अतीला एक बहुत बड़े और महंगे रेस्टोरेंट में केट को डेट पर लेकर आया था। तब केट उससे पूछती है उसके पास इतना पैसा आया कहाँ से। अतीला पहले उसे गुस्से से देखता है, फिर उसे भी भालू की स्किन के बिजनेस के बारे में बताता है। तब कुछ देर बाद केट उसके पास आकर उसे किस करने लगती है। लेकिन अगले सीन में अतीला अपने रूम में विस्की की बोतल लेकर बैठा था। वो बहुत परेशान भी था। दरअसल उसके लूटे हुए पैसे अब खत्म हो रहे थे, उसके पास अब ज्यादा पैसे नहीं बचे। अब मूवी फिर से प्रेजेंट टाइम में आती है। बार्तोस कहता है पैसे खत्म होने के बाद उसने अगली रॉबरी की प्लानिंग शुरू की। तब अतीला हाँ में जवाब देता है। अतीला बताता है सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, वो जहाँ भी पैसे लूटने जाता लोग उसे कैश दे देते और कोई घायल भी नहीं होता। बिना हाथापाई और किसी को चोट पहुंचाए बिना उसका काम आसानी से चल रहा था। तब बार्तोस कहता है उसने पैसे लूटने के दौरान एक लेडी को बाथरूम में बंद कर दिया था। उस लेडी को ये पता नहीं था कि वो बाथरूम में कितनी देर जिंदा रहेगी और उसने बैंक लूटते समय जिन गार्ड्स पर गन तानी थी तब वो बहुत डर गए थे। बार्तोस कहता है भले ही उसने किसी को शारीरिक चोट ना पहुंचाई हो लेकिन मानसिक रूप से उसने बहुत लोगों को चोट पहुंचाई है। ये सुनकर अतीला कुछ नहीं कहता और कुछ सोचने लगता है। फिर मूवी वापस फ्लैशबैक में जाती है। अतीला अपनी बाइक से कहीं जा रहा था। वो एक सिग्नल पर रुकता है। उसी सिग्नल पर दो पुलिस वाले भी अपनी बाइक से आकर रुकते हैं। तब अतीला डर जाता है। उसे लग रहा था वो दोनों उसे पकड़ने आए हैं, लेकिन सिग्नल ग्रीन होते ही वो दोनों पुलिस वाले वहां से चले जाते हैं। फिर अतीला दोबारा उसी पोस्ट ऑफिस में जाता है जहां उसने पहली बार रॉबरी की थी, लेकिन इस बार पोस्ट ऑफिस के सामने पहले से एक पुलिस वाला खड़ा था। उसने अतीला को अंदर जाते हुए देख लिया था। अतीला ने उस वक्त हेलमेट पहना था। वो भी पुलिस वाले को देखकर पोस्ट ऑफिस के अंदर चला जाता है। उसे पता नहीं था वो एक पुलिस ऑफिसर है। अब कुछ देर बाद अतीला जल्दी से बाहर आता है और अपनी बाइक स्टार्ट करता है। तभी अचानक पोस्ट ऑफिस का सायरन बजने लगता है। पुलिस वाला समझ जाता है अतीला ने ही रॉबरी की है। अतीला भी उसे देखकर भागने लगता है। पुलिस वाला भी अपनी बाइक स्टार्ट कर रहा था। तब भागते हुए अतीला का एक कार से एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन वो किसी तरह खुद को संभालता है और बाइक वापस उठाकर भागने लगता है। पुलिस वाला भी उसे पकड़ने उसके पीछे भाग रहा था। अतीला भागते हुए मेट्रो स्टेशन में जाता है, लेकिन वहां भी उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो गिर जाता है। तब अतीला बिना बाइक के वहां से भागने लगता है और एक नदी में कूद जाता है। पुलिस वाला उसे दूर खड़ा देख रहा था, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता। थोड़ी देर बाद अतीला कहीं और से बाहर निकलता है। इसके बाद अतीला बहुत से पोस्ट ऑफिस और बैंक में रॉबरी करता है और पकड़ा भी नहीं जाता। वो उन लूटे हुए पैसों को अय्याशी में उड़ाने लगा था। वो जुआ खेलता, स्ट्रिप क्लब जाता, केट के साथ यामा काटा करता, उसके साथ दूसरे देश घूमने जाता, यहाँ तक कि वो केट को एक नई कार गिफ्ट करता है। खुश रहने की वजह से वो हॉकी भी अच्छे से खेल रहा था और लगातार उसकी रॉबरीज भी चल रही थी। वो अपने ओवन में पैसा जमा करता जा रहा था।
अब उसकी खबर न्यूज में भी आने लगी थी। दरअसल चोरी करने के बाद वो कोई सबूत नहीं छोड़ता था, लेकिन उसके जाने के बाद बैंक में विस्की की स्ट्रॉन्ग स्मेल आती थी, इसीलिए वहाँ के लोकल न्यूज़पेपर ने उसका नाम विस्की रॉबर रख दिया। अब अतीला इस नाम से फेमस हो चुका था। फिर मूवी प्रेजेंट टाइम में वापस आती है। बार्तोस अतीला का पासपोर्ट देखकर कहता है वो लगभग दुनिया के सारे देश घूम चुका है, उनमें से कुछ ऐसे देश भी थे जिन्हें बार्तोस ने फोटो में भी नहीं देखा। बार्तोस पूछता है क्या उसने सच में लूटा हुआ सारा पैसा खाने पीने और मौज मस्ती में उड़ा दिए। अब मूवी फिर से फ्लैशबैक में जाती है। एक दिन अतीला जिम में लेट पहुंचता है, जिसकी वजह से कोच उसे डांटता भी है। फिर कोच उसे अपने बेटे से मिलवाता है, उसका नाम गेजा था। फिर अतीला एक बार में जाता है और एक वोडका ऑर्डर करता है। उस बार में टीवी पर बैंक रॉबरी की न्यूज चल रही थी। अतीला उस न्यूज को ध्यान से देख रहा था क्योंकि वो रॉबरी अतीला ने ही की थी। न्यूज एंकर बता रहा था कि लुटेरे का कोई एविडेंस नहीं मिला, उन्हें बैंक में बस विस्की की स्मेल आ रही थी। न्यूज एंकर बताता है उसका अब तक नाम पता नहीं चला, इसीलिए उसे विस्की रॉबर नाम से जाना जाएगा। ये देखकर अतीला खुश हो जाता है और बारटेंडर से वोडका की जगह विस्की लाने कहता है। मतलब अब विस्की ही उसका ब्रांड और पहचान बन गई थी। इसके बाद अतीला फिर से एक पोस्ट ऑफिस में रॉबरी करता है और उसी बिल्डिंग के टेरेस पर छुप जाता है, जिसकी वजह से पुलिस उसे पकड़ नहीं पाती। कुछ देर बाद सिचुएशन कंट्रोल में आ गई थी, तब वो उस बिल्डिंग से निकल जाता है। अब कुछ समय बीत चुका था। बुदापेस्ट में विंटर सीजन चल रहा था। अतीला अपने डॉग को घुमाने निकलता है, तब वो एक न्यूज़पेपर में अपनी न्यूज पढ़ता है। न्यूज़पेपर में उसका स्केच छपा था जो बिल्कुल भी उसके जैसा नहीं दिखता। ये देखकर वो हंसने लगता है। फिर मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है। वह बहुत से न्यूज़पेपर बार्टोस के सामने रखे थे, जिसमें से कुछ न्यूज़पेपर में अतीला को हीरो और सेलिब्रिटी कहा गया था। ये देखकर बार्तोस उन न्यूज़पेपर वालों पर बहुत भड़कता है। अतीला कहता है उसे पैसों की जरूरत थी। बार्तोस कहता है शुरुआत में उसे पैसों की जरूरत थी, लेकिन बाद में उसने रॉबरी को ही अपना मिशन बना लिया। मतलब अतीला को पैसों की आदत लग चुकी थी, लेकिन बार्तोस के मुताबिक उसे पैसों से ज्यादा अटेंशन चाहिए थी, इसीलिए उसने रॉबरी करना जारी रखा। तब अतीला उसे घूर कर देखता है क्योंकि बार्तोस बिल्कुल ठीक बोल रहा था। इन्वेस्टिगेशन करने के बाद बार्तोस एक रेस्टोरेंट में खाना खाने गया था। वहाँ का वेटर भी न्यूज देख रहा था, जिसमें अतीला के पकड़े जाने की न्यूज चल रही थी और ये भी बताया जा रहा था कि अतीला एक बुरा आदमी है, लेकिन फिर भी वो एक स्टार बन चुका है। ये देखकर बार्तोस को और ज्यादा गुस्सा आता है। न्यूज एंकर ये भी कहता है कि अगर अतीला की बुक पब्लिश हुई तो वो दुनिया की बेस्ट सेलर बुक होगी। फिर मूवी वापस फ्लैशबैक में जाती है। हम देखते हैं अतीला और केट एक स्टेज शो देखने गए हैं। उस शो का नाम भी द विस्की बैंडिट ही था, जिसमें बताया जाता है कैसे विस्की रॉबर ने पुलिस वालों को चकमा देकर रॉबरी की। एक तरह से पुलिस वालों का मजाक उड़ाया जा रहा था और अतीला को हीरो दिखाया जा रहा था। उस शो को देखकर अतीला को बहुत हंसी आ रही थी। अगले दिन गेजा अपनी कार में बैठा सिगरेट पी रहा था, तब वो अतीला को उसकी कार में आते हुए देखता है। उसे पता था अतीला के पास बहुत पैसा है, बस वो ये जानना चाहता था कि अतीला कौन सा काम करके इतना पैसा कमा रहा है। अब अगले मैच में अतीला के अपोजिट टीम से लड़ाई हो गई थी और उसके पूरे दोस्त भी उसकी तरफ से लड़ रहे थे। तब गेजा आकर अतीला को दूसरे प्लेयर से बचाता है।
बाद में अतीला और गेजा कहीं ड्रिंक करने गए थे। तब अतीला कहता है, हर देश में पैसे कमाने के लिए लोग अलग अलग वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अमेरिकन कहते हैं वो पैसे बनाते हैं, फ्रेंच कहते हैं वो पैसे जीतते हैं। उनसे कुछ ही दूरी पर एक गरीब आदमी कुछ ढूंढ रहा था। अतीला उसकी तरफ देखकर कहता है, हंगेरियन पैसा ढूंढते हैं। गेजा कहता है उसे इन सब में कौन सा वर्ड अच्छा लगता है। तब अतीला कहता है उसे बस पैसा लेना अच्छा लगता है, मतलब वो गन दिखाकर पैसे लेने की बात कर रहा था। उसके बाद अतीला गेजा को अपने रूम पर लेकर आता है, फिर न्यूज़पेपर दिखाता है जिसमें विस्की रॉबर मतलब उसकी न्यूज छपी थी। ये देखकर गेजा चौंक जाता है। दरअसल अतीला ने उसे अपने बारे में इसीलिए बताया था क्योंकि अब उसे एक पार्टनर की जरूरत थी। वो गेजा को बताता है उसे अब बड़े बैंक्स को टारगेट करना है, जिसके लिए उसे और भी लोगों की जरूरत होगी, क्योंकि बड़े बैंक की सिक्योरिटी बहुत टाइट होती है। उसे ऐसे लोग चाहिए जो बैंक लूटते वक्त वहां के लोगों और दरवाजों पर नजर रख सके, ताकि अतीला को बैंक लूटने में कोई परेशानी ना हो। तब गेजा पूछता है काम कब से शुरू करना है, मतलब वो अतीला के साथ काम करने तैयार हो गया था। तब अतीला कहता है ये काम बहुत डेंजरस है, लेकिन गेजा को बस पैसों से मतलब था, इसीलिए वो काम करने आसानी से तैयार हो गया। अगले दिन दोनों एक बैंक में रॉबरी करने जाते हैं। अतीला बैग में पैसे भरना शुरू करता है और गेजा बैंक के एम्प्लॉइज पर नजर रखता है। बैंक में सारे लोग जमीन पर लेट गए थे, लेकिन वहाँ का मैनेजर जो कि एक बूढ़ा आदमी था वो वही खड़ा था। गेजा उसे जमीन पर लेटने कहता है, लेकिन वो नहीं मानता। तब गेजा उसे बहुत भला बुरा कहता है। तब बूढ़ा मैनेजर कहता है उसे उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए क्योंकि वो उससे उम्र में काफी बड़ा है। उधर अतीला ने सारे पैसे बैग में भर लिए थे और वहाँ एक विस्की की खाली बोतल भी रख दी थी ताकि सबको पता चले ये रॉबरी विस्की रॉबर ने ही की है। बैंक लूटने के बाद अतीला और गेजा उन पैसों से अय्याशी करते हैं। अगले दिन अतीला हॉकी की प्रैक्टिस कर रहा था। तब अचानक उसकी तबीयत खराब हो जाती है और वो बाथरूम में उल्टी करने लगता है, लेकिन बाथरूम से बाहर आने पर वो देखता है गेजा अपने दोस्तों के साथ हंसी मजाक कर रहा था और साथ में गन चलाने के इशारे भी कर रहा था। अतीला को लगता है वो सबको रॉबरी के बारे में बता रहा है। तब अतीला उससे लड़ने लगता है और पूछता है उसने सबको क्या बताया। गेजा कहता है उसने रॉबरी के बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। वो प्रॉमिस करता है वो आगे भी किसी को कुछ नहीं बताएगा। तब अतीला शांत होकर वहां से चला जाता है। अगले दिन दोनों अपनी कार में हंगेरियन सेविंग बैंक के पास घूमकर वहां का जायजा लेते हैं। मतलब अब वो दोनों उस बैंक में रॉबरी करने का सोच रहे थे। अब रात में अतीला अपने रूम में सो रहा था। तब उसे पुलिस का सायरन सुनाई देता है। उसे लगता है पुलिस उसे पकड़ने आई है, इसीलिए वो उठकर अपनी गन निकाल लेता है। लेकिन कुछ देर बाद पुलिस की कार वहां से चली जाती है। मतलब गेजा को पार्टनर बनाकर शायद उसने कोई गलती कर दी। अब अगले दिन अतीला और गेजा एक बैंक के बाहर खड़े थे। बैंक के सामने खुदाई का काम चल रहा था। गेजा अतीला से बैंक के अंदर चलने कहता है, लेकिन अतीला कहता है बैंक के अंदर जाना आसान है, लेकिन बाहर आना ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहां की सिक्योरिटी बहुत टाइट थी।
अब थोड़ी देर बाद दोनों बैंक में जाते हैं। अंदर जाते ही गेजा बैंक के सारे कैमरा तोड़ देता है और हमेशा की तरह सबको नीचे लेटने कहता है, लेकिन बाहर काम कर रहे लेबर्स दोनों को देख लेते हैं। अतीला भी उन्हें देखता है। तभी बैंक का गार्ड जल्दी से भागकर वॉल्ट में जाता है और अंदर से दरवाजा बंद कर देता है। अतीला उसे दरवाजा खोलने कहता है, लेकिन वो गार्ड नहीं मानता। तब अतीला बैंक के मैनेजर को पकड़कर दरवाजे के पास लाता है और उसे दरवाजा खोलने कहता है, लेकिन मैनेजर भी दरवाजा खोलने से मना कर देता है, क्योंकि जब तक रॉबर्ट्स बैंक में किसी को शूट नहीं करते तब तक उसे वॉल्ट खोलने की परमिशन नहीं। अतीला उसे धमकाता है, अगर उसने दरवाजा नहीं खोला तो वो उसे मार देगा, लेकिन तब मैनेजर कहता है अगर उसने दरवाजा खोल दिया तो उसे नौकरी से निकाल दिया जाएगा और दोबारा उसे इतनी अच्छी नौकरी कभी नहीं मिलेगी। तब सड़कों पर भूख से मरने से अच्छा वो उसे शूट कर दे। अतीला समझ जाता है इस बैंक की वॉल्ट नहीं खुलेगी, इसीलिए वो मैनेजर को छोड़ देता है। फिर वहां के काउंटर में जमा पैसा लेता है और गेजा को वहां से भागने कहता है, लेकिन बैंक के बाहर कुछ लोग जमा हो गए थे। दोनों के बाहर निकलते ही वो लोग उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं। तब अतीला उन्हें डराने के लिए जमीन पर फायर करता है। तब सब लोग डर जाते हैं और पीछे हो जाते हैं। तब अतीला और गेजा वहां से भागने लगते हैं, लेकिन वहां जो लोग जमा हुए थे वो उनका पीछा नहीं छोड़ते, वो उनके पीछे भाग रहे थे। कुछ दूर भागने के बाद अतीला और गेजा अलग हो जाते हैं, लेकिन सारे लोग अतीला के पीछे आते हैं। तब अतीला एक कार को गन दिखाकर रोकता है और उस कार को लेकर भागता है, लेकिन अब पुलिस की कार भी अतीला का पीछा करने लगती है। पुलिस वाले अतीला की कार को रोकने की कोशिश करते हैं, तभी दोनों की कार का एक्सीडेंट हो जाता है। अतीला फिर से भागने के लिए कार स्टार्ट करता है, लेकिन कार स्टार्ट नहीं होती। पुलिस वाले भी अतीला को शूट करने अपनी गन तैयार कर रहे थे, लेकिन वो काफी जख्मी हो गए थे, इसीलिए उन्हें टाइम लग रहा था। इधर अतीला कार शुरू करने की कोशिश कर रहा था, तब कुछ सेकंड बाद कार स्टार्ट भी हो जाती है। जैसे ही अतीला कार पीछे लेता है तभी पुलिस वाले उसे शूट करते हैं। यह अतीला सिर्फ एक सेकंड से बचा था, वो तुरंत वहां से भागता है, लेकिन उसके पीछे पुलिस की दूसरी कार आ गई थी। वो अतीला पर फायरिंग करने लगते हैं। तब एक गोली कार के टायर पर लगती है। अतीला कार कंट्रोल करने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन फिर से उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है। अब पुलिस वाले धीरे धीरे उस कार की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन तब तक अतीला वहां से भाग चुका था। वहां से भागकर अतीला अपने घर आता है। उसे काफी चोट भी लगी थी। कुछ देर बाद वहां केट भी उससे मिलने आती है। तब अतीला उसे अपने कंधे से कांच के टुकड़े निकालने कहता है। केट उसका घाव देखकर पूछती है उसे ये चोट कैसे लगी। तब अतीला कुछ नहीं कहता। तब केट उसे ताना मारते हुए कहती है जरूर भालू की स्किन की वजह से उसे ये चोट लगी होगी। फिर अतीला उसे पैसों से भरा बैग दिखाता है और उस बैग को छुपाने कहता है। उस बैग में केट को एक गन भी दिखाई देती है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती। अब मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है। अतीला को बार्तोस के कैबिन में पूछताछ के लिए लाया जाता है। बार्तोस उसे 27 सितंबर 1999 की रॉबरी के बारे में बताता है। दरअसल उस दिन के लिए अतीला पर एक से ज्यादा चार्जेस लगेंगे। अतीला कहता है उस दिन उसने सिर्फ एक बैंक लूटा था, फिर एक से ज्यादा चार्जेस कैसे? बार्तोस बताता है उस दिन अतीला ने रॉबरी करते वक्त वहाँ के गार्ड की गन छीनी थी और उसे इस्तेमाल भी किया था, और वो भी एक क्राइम है क्योंकि वो एक कंपनी बैंक था और सिक्योरिटी गार्ड की कंपनी अलग थी, इसीलिए एक चार्ज बैंक रॉबरी का और दूसरा चार्ज सिक्योरिटी कंपनी ने लगाया है, इसीलिए हर रॉबरी में अतीला पर दो चार्जेस लगेंगे। बार्तोस कहता है वो उस पर अटेम्प्ट ऑफ मर्डर का भी चार्ज लगाएगा। तब अतीला स्माइल करता है, उसे लग रहा था बार्तोस मजाक कर रहा है। वो कहता है उसने जितनी भी रॉबरी की है उसने उसमें किसी को भी जान से मारने की कोशिश नहीं की। तब बार्तोस कहता है आखिरी रॉबरी करके बाहर निकलते वक्त अतीला ने पुलिस पर फायरिंग की थी। अतीला कहता है उसने पुलिस पर फायरिंग नहीं की थी, दरअसल बैंक का दरवाजा लॉक था और उसे चाबी नहीं मिल रही थी, इसीलिए बैंक के दरवाजे को खोलने के लिए उसने लॉक पर शूट किया था। अतीला कहता है उसने बार्तोस के साथ शुरुआत से कॉर्पोरेट किया और उसे सारी जानकारी भी दी, फिर वो उसके साथ ऐसा क्यों कर रहा है? तब बार्तोस बताता है पुलिस पर फायरिंग करने का स्टेटमेंट खुद पुलिस वालों ने दिया है, मतलब बार्तोस अपनी मर्जी से उस पर इल्जाम नहीं लगा रहा। अतीला कहता है बार्तोस उसे फंसाने की कोशिश कर रहा है, वो चाहे तो ये चार्जेस हटा सकता है, वो बस इसीलिए ऐसा कर रहा है क्योंकि अतीला ने उन पुलिस वालों का मजाक उड़ाया था। लेकिन बार्तोस कहता है वो उस पर अटेम्प्ट ऑफ मर्डर का चार्ज लगाकर ही रहेगा। अब मूवी फिर से फ्लैशबैक में जाती है जहां हॉकी का एक मैच चल रहा था, लेकिन अतीला की टीम मैच हार जाती है। फिर अतीला एक मॉल में गेम खेल रहा था, तब गेजा भी उसके साथ था। अतीला गेजा से कहता है उन्हें एक एग्रीमेंट करना होगा कि रॉबरी करने के बाद दोनों में से जो भी पकड़ा जाए वो अपने पार्टनर के बारे में कुछ नहीं बताएगा, और अगर बताना भी पड़े तो तीन घंटों बाद बताएगा ताकि उसके पार्टनर को बॉर्डर क्रॉस करके भागने का समय मिल सके। गेजा इस एग्रीमेंट को मान लेता है, लेकिन वो ज्यादा सीरियस नहीं लग रहा था, जैसे उसके लिए ये कोई नॉर्मल बात हो, और यही बात अतीला के परेशानी की वजह थी। अगले दिन दोनों हंगेरियन सेविंग बैंक में रॉबरी करते हैं। अंदर जाने के बाद अतीला बैंक मैनेजर से बैंक का मेन डोर लॉक करवाता है ताकि बाहर से कोई अंदर ना आ सके। लॉक करने के बाद अतीला मैनेजर से चाबी ले लेता है ताकि रॉबरी करने के बाद वो जल्दी से लॉक खोलकर भाग सके। फिर अतीला कैश रूम की तरफ जाता है, वहाँ उसे सीसीटीवी कैमरा दिखाई देता है। अतीला उस कैमरा की तरफ देखता है और कैश रूम में चला जाता है। उधर गेजा बैंक के एम्प्लॉइज पर नजर रख रहा था। वहीं अंदर जाने पर अतीला को बहुत सारा कैश दिखाई देता है। तब वो मेन डोर की चाबी वही साइड में रखकर बैग में पैसे भरने लगता है। तभी गेजा को पुलिस का सायरन सुनाई देता है। वो जल्दी से अतीला को चलने बोल रहा था। तब अतीला भी बाहर आता है, लेकिन वो बैंक के मेन गेट की चाबी अंदर ही भूल गया था। पैसों का बैग लेकर दोनों निकल रहे थे। अतीला बैंक का दरवाजा खोलता है, लेकिन वो लॉक था। अब चाबी ढूंढने के चक्कर में उनके भागने का टाइम वेस्ट हो गया था और पुलिस बैंक के बाहर पहुंच गई थी। तब लॉक खोलने के लिए अतीला दरवाजे पर शूट करता है, जिसकी वजह से दरवाजे का कांच टूट गया था। लेकिन पुलिस वालों को लगता है अतीला ने उन पर फायर किया, इसीलिए वो छुप जाते हैं। तब दोनों दरवाजे का कांच तोड़कर वहां से भागते हैं। फिर एक टैक्सी में बैठ जाते हैं और टैक्सी ड्राइवर से स्टेशन चलने कहते हैं। टैक्सी वहां से निकल जाती है, लेकिन अब पुलिस उन्हें पकड़ने हर जगह नाकाबंदी लगा रही थी और रेडियो पर बैंक रॉबरी की न्यूज भी चल रही थी।
जो वो टैक्सी ड्राइवर भी सुन रहा था। टैक्सी ड्राइवर कहता है, विस्की रॉबर ने फिर से बैंक में रॉबरी की, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि विस्की रॉबर उसकी ही कार में बैठा है। टैक्सी आगे बढ़ती है, लेकिन कुछ दूरी पर पुलिस की चेकिंग चल रही थी। टैक्सी ड्राइवर भी अपनी कार बाकी गाड़ियों के साथ लाइन में लगाता है, लेकिन अतीला ने पुलिस वालों को देख लिया था। तब दोनों टैक्सी से उतरकर भागने लगते हैं, लेकिन एक पुलिस वाला उन्हें भागते हुए देख लेता है। फिर वहाँ खड़े सारे पुलिस वालों को बुला लेता है। वो दोनों स्टेशन के सबवे में भागने लगते हैं और पुलिस भी उनका पीछा कर रही थी। कुछ दूर भागने के बाद अतीला आगे निकल जाता है और वहाँ से भाग जाता है, लेकिन गेजा को पुलिस पकड़कर गिरफ़्तार कर लेती है। इधर अतीला अपने घर आता है और एक बैग में कपड़े भरता है और अपने कुत्ते को लेकर वहाँ से निकल जाता है। वो हंगरी के बॉर्डर क्रॉस करने जा रहा था। वहीं दूसरी तरफ़ पुलिस गेजा को पकड़कर पुलिस स्टेशन ले जाती है। फिर उसे इंटरोगेशन रूम में बैठाया जाता है। अब कुछ देर बाद वहाँ बार्तोस आता है और पूछता है, क्या वही विस्की रॉबर है? लेकिन गेजा उसे कोई जवाब नहीं देता। फिर बार्तोस अपने पॉकेट से सिगरेट निकालता है और एक सिगरेट गेजा को भी ऑफ़र करता है, लेकिन गेजा वो सिगरेट नहीं लेता। बार्तोस कहता है, वो जानता है हर रॉबरी में उसका और उसके पार्टनर का ही हाथ है। उसका पार्टनर कहाँ रहता है और इस वक्त वो कहाँ जा रहा है? लेकिन गेजा कोई जवाब नहीं देता। उस रूम में एक आदमी भी था। बार्तोस उसकी तरफ़ देखता है, तब वो आदमी रूम से बाहर चला जाता है। बार्तोस एक कोने में सिगरेट पीते हुए खड़ा हो जाता है। तब गेजा उससे सिगरेट माँगता है, लेकिन बार्तोस कहता है वो ये मौका खो चुका है और उसे सिगरेट नहीं देता। कुछ देर बाद जो आदमी रूम से बाहर गया था वो एक ऑफिसर को लेकर अंदर आता है। फिर वो ऑफिसर वहाँ रखी अलमारी में से एक मोटी बुक निकालता है और उस बुक से गेजा को पीटने लगता है। उधर अतीला कार से बॉर्डर की तरफ़ जा रहा था। तब रेडियो न्यूज़ से उसे पता चलता है कि गेजा को पुलिस ने पकड़ लिया है और उसका एक पार्टनर मतलब अतीला का अब तक कोई पता नहीं चला, लेकिन तभी उसकी गाड़ी का फ्यूल भी खत्म हो रहा था। वही दूसरी तरफ़ गेजा को पीटने के बाद बार्तोस उससे वही सवाल करता है कि उसका पार्टनर कौन है, वो कहाँ रहता है और इस वक्त वो कहाँ है। लेकिन गेजा को पता था तीन घंटों तक उसे अपना मुँह बंद रखना होगा। वो मार खाने के बाद भी कुछ नहीं कहता। इधर अलीता एक फ्यूल स्टेशन पर रुकता है और फ्यूल भरने के बाद वहाँ की शॉप से विस्की खरीदता है। वहाँ के काउंटर पर एक आदमी था, वो भी विस्की रॉबर की न्यूज़ देख रहा था, जिसमें अतीला का असली हुलिया बताया जा रहा था, लेकिन वो आदमी अतीला पर ध्यान नहीं देता। वही दूसरी तरफ़ बार्तोस गेजा को मार रहा था और बार बार अतीला के बारे में पूछ रहा था। तब गेजा अचानक टाइम पूछता है। तब बार्तोस सबको रूम से बाहर जाने कहता है और खुद भी रूम का लाइट बंद करके बाहर आ जाता है। फिर बाकी ऑफिसर से किसी दूसरे रूम की घड़ी दो घंटे आगे सेट करने कहता है। फिर गेजा को उस रूम में ले जाने कहता है, क्योंकि अंधेरे में पंद्रह मिनट रहने के बाद किसी को ये पता नहीं चलता कि पंद्रह मिनट हुए हैं या पंद्रह घंटे। मतलब बार्तोस ने अंदाज़ा लगाया था कि उसका पार्टनर बॉर्डर पार करने वाला होगा, इसीलिए गेजा ने उससे टाइम पूछा। वही दूसरी तरफ़ अतीला बॉर्डर पर पहुँच गया था। इधर कुछ देर बाद बार्तोस उस रूम में वापस आता है मार खाने के बाद गेजा जमीन पर ही पड़ा हुआ था। बार्तोस उसे फिर से सिगरेट ऑफर करता है। तब गेजा हाँ में जवाब देता है। फिर एक ऑफिसर गेजा को उठाकर दूसरे रूम में ले जाता है। दूसरे रूम में ले जाने के बाद बार्तोस गेजा की हथकड़ी खुलवाता है और दोनों ऑफिसर को रूम से बाहर भेज देता है। उधर बॉर्डर पर एक ऑफिसर अतीला से उसका पासपोर्ट मांगता है। इधर बार्तोस गेजा से फिर से उसके पार्टनर के बारे में पूछ रहा था। तब गेजा उससे फिर से टाइम पूछता है। तब बार्तोस वहां लगी घड़ी देखकर साढ़े आठ बजे का टाइम बताता है, जो कि दो घंटे आगे थी। लेकिन गेजा को लग रहा था कि बार्तोस गलत टाइम बता रहा होगा। वो बार्तोस से कहता है क्या वो सच बोल रहा है। तब बार्तोस अपने हैंड वॉच देखकर कहता है कि दीवार पर लगी घड़ी स्लो चल रही है और अभी साढ़े आठ से ज्यादा टाइम हो रहा है। मतलब गेजा बार्तोस की ट्रिक में फंस गया था। वही दूसरी तरफ वो ऑफिसर अतीला का नाम पूछता है। तभी अतीला के पीछे एक पुलिस की गाड़ी आकर रुकती है। तब वो ऑफिसर अपनी गन निकाल कर उसके बाजू वाली सीट पर आकर बैठ जाता है और अतीला से उस पुलिस की कार को फॉलो करने कहता है। मतलब गेजा बार्तोस के जाल में फंस गया और उसने अतीला के बारे में सब बता दिया। बॉर्डर के पास ही पुलिस स्टेशन था, वो अतीला को वहां ले जाते हैं। फिर वहां का ऑफिसर उसे अपने हथियार निकालने कहता है। तब अतीला अपने जैकेट के दोनों पॉकेट से गन निकाल कर उसके सामने रख देता है। कुछ देर बाद वहां बुदापेस्ट सिटी की पुलिस आती है और अतीला को अरेस्ट करके अपने साथ वहां से ले जाती है। अतीला को बुदापेस्ट सिटी के पुलिस हेडक्वार्टर लाया जाता है। तब सब लोग उसे ही देख रहे थे। फिर उसे इंटरोगेशन रूम में लाया जाता है, जहां वो पहली बार बार्तोस से मिलता है। फिर टीवी न्यूज में बताया जा रहा था कि विस्की रॉबर्ट छह साल पुलिस को चकमा देने के बाद पकड़ा गया। न्यूज में ये भी बताया जाता है विस्की रॉबर्ट ट्रांसिल्वेनिया के सिगजेदा नाम के एक छोटे से गांव में पैदा हुआ था और उसका असली नाम अतीला एमरूस है। ये न्यूज उसके सारे हॉकी टीम के दोस्त और उसका कोच बोटा भी देख रहा था। न्यूज में हम देखते हैं अतीला उन्नीस सौ अट्ठासी में ट्रांसिल्वेनिया से भागकर हंगरी आया था और वो डेजा हॉकी टीम के लिए गोल टेंडर के तौर पर काम कर रहा था। फिर न्यूज में गेजा के बारे में भी बताया जाता है जो अतीला का क्राइम पार्टनर था और उसने अतीला के साथ मिलकर तकरीबन दस बैंक लूटे थे। ये देखकर गेजा के पिता मतलब कोच बोटा रोने लगता है क्योंकि उसने ही अतीला की मदद की थी और अपने बेटे गेजा को अतीला से भी उसने ही मिलवाया था, लेकिन वो नहीं जानता था अतीला उसे इतना बड़ा धोखा देगा। ये न्यूज केट भी अपने कार में सुन रही थी। तब उसे पता चलता है कि अतीला एक रॉबर है। वो बॉर्डर पार करते हुए पैसों के बैग के साथ पकड़ा गया। अब एक दिन केट अतीला से मिलने जेल आती है। केट उसे देखकर रो रही थी। उसे लग रहा था अतीला को पुलिस ने पीटा होगा। अतीला कहता है उसे किसी ने कुछ नहीं किया, लेकिन उसे जेल से बाहर निकलने के लिए एक लॉयर की जरूरत होगी। तब केट हाँ में सिर हिलाती है। फिर अतीला उसे पैसों के बैग के बारे में पूछता है जो उसने केट को छुपाने दिया था, लेकिन केट कहती है उसे नहीं पता वो किस बारे में बात कर रहा है। अतीला कहता है बाथरूम में उसकी चोट साफ करते समय उसने जो उसे पैसों का बैग दिया था वो उस बैग के बारे में बात कर रहा है, लेकिन केट कहती है उसके पास कोई पैसे नहीं है। तब अतीला गुस्से से कहता है मतलब केट ने वो पैसे खर्च कर दिए। तब केट वहां से उठकर जाने लगती है। अतीला उसे रुकने की रिक्वेस्ट करता है और उससे मदद मांगता है। तब केट कहती है वो उसकी कोई मदद नहीं कर सकती और वहां से जाने लगती है। तब अतीला देखता है केट उस लड़के के साथ वहां आई थी।
जिसे अतीला ने कॉलेज के बाहर केट का हाथ पकड़े देखा था। केट उस लड़के के साथ वहां से चली जाती है, मतलब वो पैसों का बैग केट ने रख लिया था और अतीला को छोड़कर वो किसी और के साथ रिलेशनशिप में चली गई। मतलब केट ने उसे धोखा दिया। मैं बिल्कुल श्योर हूँ उस लड़के के साथ केट का पहले से अफेयर चल रहा होगा, क्योंकि उसे पता था उसका अतीला के साथ कोई फ्यूचर नहीं, इसीलिए वो अतीला के साथ बस टाइम पास कर रही थी और उसके पैसों पर एंजॉय कर रही थी। इसीलिए लॉन्डो लड़की पर कभी भरोसा मत करो, ज्यादातर लड़कियां हमेशा खुद के बारे में ही सोचती है। मेरे एक दोस्त ने अपनी गर्लफ्रेंड के पीछे अपने दस साल बर्बाद किए, लेकिन जब शादी का टाइम आया उस लड़की ने उसे चीट किया। अब वो लड़की डॉक्टर है, उसने अपनी पढ़ाई भी पूरी कर ली और अपना करियर भी बना लिया, और मेरा बेचारा दोस्त दस साल पहले जहां था अब भी वही है। इसलिए पंद्रह मिनट के एंजॉय के लिए अपने जिंदगी का वैल्यूएबल टाइम लड़कियों के पीछे कभी बर्बाद मत करना। खैर वापस कहानी पर आते हैं। अतीला के पुलिस स्टेशन में आने पर बार्तोस ये सब दूर बैठकर देख रहा था और अतीला पर हंस भी रहा था। अब मूवी पूरी तरह से प्रेजेंट टाइम में आ जाती है। बार्तोस पूछता है क्या उसे अब भी यही लगता है कि केट को उसकी रॉबरीज के बारे में पहले से पता नहीं था, लेकिन अतीला कहता है वो अब किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना चाहता। वो कहता है उसने किसी को मारने की कोशिश नहीं की, उसे लग रहा था बार्तोस उसे जबरदस्ती फंसाना चाहता है। तब बार्तोस कहता है उसे उसकी फैमिली छोड़कर चली गई क्योंकि वो अपनी पुलिस की नौकरी बहुत ईमानदारी से करता है, इसीलिए वो अपनी फैमिली को समय नहीं दे पाया, इसीलिए उसकी वाइफ किसी अकाउंटेंट के साथ भाग गई और उसके बच्चे बार्तोस को ही दोषी मानते हैं। लेकिन उन जैसे चोरों को मीडिया और लोग हीरो बना देते हैं। लोग पुलिस का मजाक बनाते हैं लेकिन उसके जैसे चोर को सेलिब्रिटी समझते हैं, जैसे वो कोई रॉबिन हुड हो। लेकिन पुलिस के बारे में कभी कोई अच्छा नहीं कहता, जबकि पुलिस वाले उन जैसे क्रिमिनल्स को पकड़ने में अपनी फैमिली तक खो देते हैं। बार्तोस कहता है अगर उसका बस चले तो वो अतीला को जिंदगी भर के लिए जेल में डाल दे। बार्तोस अपना फ्रस्ट्रेशन अतीला पर निकाल रहा था। तब अतीला खड़ा होकर उसके सामने टहलते हुए कहता है भले ही वो उस पर कितने भी चार्जेस लगा दे, लेकिन उसे पता है बार्तोस झूठ बोल रहा है। बार्तोस कहता है हाँ वो झूठा है और अतीला चोर, लेकिन इस दुनिया में कोई भी मासूम नहीं। अब अतीला रात में सो रहा था, तब एक गार्ड आकर उसका सेल चेक करता है। गार्ड के जाते ही अतीला जिस बेड पर सो रहा था वो उस बेड की चादर फाड़ता है। सुबह होने के बाद गार्ड उसे उसके बैरक में ले जाकर छोड़ देता है और उसे टहलने के लिए बीस मिनट देता है। गार्ड के जाते ही अतीला अपना शर्ट ऊपर करता है। दरअसल उसने रात में जो चादर फाड़ी थी वो उसे अपने कमर से खोलता है। उस चादर में एक वायर भी बंधा था। उधर बार्तोस बाथरूम में अपना चेहरा वॉश करने जाता है। दूसरी तरफ अतीला उस रस्सी की मदद से बैरक के ऊपर चढ़ता है, फिर उस रस्सी को लेकर दूसरी तरफ जाता है। उस जगह से एक गार्ड जा रहा था। उस गार्ड के जाते ही अतीला एक बहुत बड़ी जंप मारता है। इस तरफ बार्तोस अपने केबिन की तरफ जा रहा था, वही दूसरी तरफ अतीला एक पाइप पर चढ़ना शुरू करता है, फिर ऊपर एक कमरे में निकलता है, फिर छुपता छुपाता आगे बढ़ता है। इस तरफ बार्तोस अपने केबिन में आ चुका था। वो एक ऑफिसर से अतीला को उसके केबिन में लाने कहता है, लेकिन तब तक अतीला भागते हुए पुलिस स्टेशन के सबसे ऊपर वाले फ्लोर पर पहुंच गया था। वो वही की एक खिड़की और उस रस्सी की मदद से नीचे उतरना शुरू करता है। वही वो गार्ड अतीला को लेने उसके बैरक में जाता है, लेकिन अब वहाँ कोई नहीं था।
वही इस तरफ वो रस्सी खत्म हो जाती है, लेकिन अतीला बहुत ऊपर था, लेकिन फिर भी वो नीचे कूद जाता है। वही इस तरफ बार्तोस उस गार्ड को अपने केबिन के सामने से भागते हुए देखता है। वो उठकर अपने केबिन के दरवाजे के पास आता है, तब वहां से बहुत सारे गार्ड भागते हैं और तभी वहां का सायरन भी बजता है। तब बार्तोस समझ जाता है अतीला वहां से भाग गया। फिर बार्तोस का ध्यान उस वायर पर जाता है जो उसके केबिन में कंप्यूटर सिस्टम लगाने के लिए इस्तेमाल होने वाली थी, लेकिन वो वायर उसे वहां नहीं दिखती। ये देखकर बार्तोस को बहुत अफसोस होता है। 10 जुलाई को अतीला पुलिस स्टेशन से भागा था। वो पूरे एक सौ छिहत्तर दिनों तक पुलिस की कस्टडी में था। उसके भागने के बाद 10 से ज्यादा पुलिस वाले सस्पेंड हुए थे। उस दिन बुदापेस्ट से बाहर जाने वाले सारे रोड बंद कर दिए गए। विस्की रॉबर मतलब अतीला की तलाशी हंगरी में हर तरफ हो रही थी। फिर कुछ हफ्तों बाद अतीला जुगलो नाम की जगह पर पकड़ा गया। जुगलो बुदापेस्ट से कुछ ही दूरी पर है। उसे पकड़ने के बाद सारे पुलिस वाले बहुत खुश हुए थे। इस ऑपरेशन में सात डिटेक्टिव और स्वाट टीम के कुछ लोग भी शामिल थे। फिर हम अतीला के पकड़े जाने की ओरिजिनल फुटेज देखते हैं। फिर हमें अतीला की हिस्ट्री बताई जाती है। अतीला ने अपनी जिंदगी में तीस बैंक रॉबरीज की थी, मतलब पुलिस स्टेशन से भागने के बाद उसने तीन रॉबरीज और की। उसके पकड़े जाने के बाद उसे सत्रह साल की सजा हुई, लेकिन उसे बारह साल बाद इकतीस जनवरी दो हज़ार बारह को जेल से रिहा कर दिया गया। अब वो कुछ बिजनेस करता है जिसके बारे में उसने जेल में पढ़ा था। आगे हम देखते हैं अतीला एक मेले में एंटिक की शॉप में बैठा है, मतलब उसने एंटिक की चीजों का बिजनेस शुरू किया था। अब अतीला काफी सुधर चुका था, लेकिन कुछ देर बाद हम देखते हैं उसने वो शॉप एक बैंक के सामने ही खोली थी। अतीला उस बैंक की तरफ देखकर मुस्कुराता है और यहाँ ये मूवी भी खत्म होती है। मूवी में ये बताया नहीं गया कि अतीला ने आगे चोरी की या नहीं, लेकिन थोड़ा research करने पर मुझे ये पता चला कि अतीला ने दो तीन बुक्स लिखी थी। एक बुक उसने विस्की रॉबर नाम से भी लिखी थी जिस पर ये मूवी बेस है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे comment करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे Instagram पर फॉलो करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.